Hello students, welcome back to Shubham lecturer channel. तो स्टूडेंट, इस video में हम class 12 Hindi vyakaran से board exam में दो नंबर के पूछे जाने वाले एक इम्पोर्टेंट topic पर डिस्कस करेंगे। इस topic का नाम है anek shabdon ke liye ek Shabd। तो हम इस video में 20 बहुत ही mahatvpurn anek shabdon ke liye ek Shabd को पढ़ेंगे answer के साथ, ठीक है ठीक है। तो अगर ये video आप लास्ट तक देखते हैं तो आपका ये topic हमेशा के लिए क्लियर हो जाएगा। तो आज ही इसे आप जरूर देखिए। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, anek shabdon ke liye ek Shabd में होता क्या है। इसमें होता यह है कि एक सेंटेंस दिया रहता है, जैसे आपका फर्स्ट है जिसके आने की कोई तिथि ना हो, ठीक है, ये एक सेंटेंस है। अब इसका एक छोटा सा सेंटेंस लिखना है जिसमें इसका जो अर्थ है उसमें समाहित हो जाए, ठीक है, जिसे हम इंग्लिश में वन वर्ड सब्सटीट्यूशन कहते हैं इसको, ठीक है। उस इंग्लिश में हम वन वर्ड सब्सटीट्यूशन कहते हैं, इसमें anek shabdon ke liye ek Shabd। जैसे देखिए, जिसके आने की कोई तिथि ना हो तो इसका होता है अतिथि, ठीक है, जैसे आप लोग video देख रहे हैं, ठीक है। तो देखिए, जिसके आने की कोई तिथि ना हो उसे हम कहेंगे अतिथि, ठीक है। इसे इंग्लिश में हम कहते हैं गेस्ट, अगर इंग्लिश में पूछा जाता है तो। तो हिंदी ये आपका मैं पढ़ा रहा हूं, तो हिंदी में इसी प्रकार से आपको लिखना है। देखिए, अतिथि वह है जिसके आने की कोई तिथि नहीं है। तो देखिए, इस वाक्य का अर्थ इस इतने से वाक्य में समाहित तो हो गया। तो इसी प्रकार से आपको सबको लिखना है। जैसे दूसरा देखिए क्या है, पृथ्वी और आकाश के बीच का स्थान। तो पृथ्वी और आकाश के बीच का स्थान क्या कहलाता है, तो वो कहलाता है अंतरिक्ष, ठीक है। तो इस सेंटेंस का, इस वाक्य का जो अर्थ है वो मैंने एक ही अक्षर में लिख दिया, एक ही वर्ड में, ठीक है। तो इसी को हम कहेंगे anek shabdon ke liye ek Shabd। जैसे तीसरा देखिए, जिसका कोई शत्रु पैदा ना हो उसे हम लोग कहते हैं अजात शत्रु। इसका PDF भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, download जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, पहले पढ़ लीजिए। तो उसे हम कहते हैं अजात शत्रु, जिसका कोई शत्रु ना हो यानी कि दुश्मन ना हो, उसे हम कहते हैं अजात शत्रु, ठीक है। समझ में आया? ये आपके बहुविकल्पीय प्रश्न पूछा जाएगा आपके board exam में, तो भी आप ऐसे इसे टिक कर सकते हैं। जो सही होगा उसका टिक आप कर देंगे। पहले video अगर आप अच्छे से समझ लेंगे तो। देखिए, चौथा हमारा है जिसका वर्णन ना किया जा सके। तो जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता उसे हम कह सकते हैं अवर्णनीय। अवर्णनीय का मतलब जिसका वर्णन ना किया जा सके, ठीक है। अब पांचवा देखिए क्या है, ईश्वर में विश्वास रखने वाला। तो ईश्वर में विश्वास रखने वाले को हम कहते हैं आस्तिक, आस्तिक, ठीक है। विश्वास ना रखने वाले को हम क्या कहेंगे, आ के स्थान पर ना लिख देंगे नास्तिक। ईश्वर में विश्वास रखने वाला आस्तिक और ईश्वर में विश्वास ना रखने वाला नास्तिक, ठीक है, याद रखिएगा, वो भी पूछा जाता है। इसके बाद में हमारा छठवां है कि किसी के उपकार को ना मानने वाला। तो जो दूसरों के उपकार को ना माने, ठीक है, उसे हम कहते हैं कृतघ्न, कृतघ्न, ठीक है। अब देखिए हमारा सातवां है, जो स्त्री कविता लिखती हो, तो जो स्त्री कविता लिखती है उसे हम क्या कहेंगे? कवित्री, ठीक है, कवित्री। और जैसे जो पुरुष कविता लिखता हो उसे हम क्या कहेंगे? कवि, ठीक है। इसके बाद में हमारा आठवां इंपॉर्टेंट है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कि जानने की इच्छा रखने वाला। तो जानने की इच्छा रखने वाले को हम कहते हैं जिज्ञासु। जैसे अगर आपको जानने की इच्छा रखते हैं तो हम आपको कह सकते हैं जिज्ञासु। इसके बाद में देखिए हमारा नौवां है कि प्रतिदिन प्रकाशित होने वाला समाचार पत्र, यानी कि प्रतिदिन जो समाचार पत्र प्रकाशित होता है उसे हम कहते हैं दैनिक, ठीक है। तो इसका संक्षिप्त में जो आंसर होगा वो दैनिक होगा। तो प्रतिदिन प्रकाशित होने वाला समाचार पत्र दैनिक। तो दसवां देखिए, संयम से और कम खर्च करने वाला, तो इसे हम लोग कहेंगे मितव्ययी, मितव्ययी, यानी कि ये व्यय कम करता है, ठीक है, एक संयम से और कम खर्च करता है, उसे हम कहते हैं मितव्ययी। उसके बाद में हमारा ग्यारहवां है कि जो अधिक बोलता हो तो उसे हम लोग कहेंगे वाचाल, ठीक है, वाचाल। जो अधिक बोलता हो उसे हम कहते हैं वाचाल, ठीक है। इसके बाद में देखिए हमारा बारहवां है कि जो पत्र पत्रिकाओं का संपादन करता हो उसे हम कहेंगे संपादक, सिंपल है, ठीक है। तो जो पत्र पत्रिकाओं का संपादन करता हो उसे हम कहेंगे संपादक। तो ये आपका ट्वेल्व नंबर है, ठीक है। तो ये समझ में आया। इसके बाद में हमारा तेरहवां है कि सदा सत्य बोलने वाला, तो सदा सत्य बोलने वाले को हम कहेंगे सत्यवादी। सत्य का मतलब सत्य, वाद का मतलब बोलने वाला, ठीक है, तो सत्यवादी। इसके बाद में हमारा चौदहवां इंपॉर्टेंट है कि जो वंदना करने योग्य हो, जो वंदना करने योग्य हो उते, उसे हम कहेंगे वंदनीय, ठीक है, वंदनीय। उसके बाद में हमारा पंद्रहवां है कि जिसका विश्वास किया जा सके, तो जिसका विश्वास किया जा सके उसे हम कह सकते हैं विश्वसनीय, ठीक है, विश्वस, विश्वसनीय, ठीक है। इसके बाद में हमारा सोलहवां इंपॉर्टेंट है कि जिसका कोई सत दूसरा ना हो, जिसका कोई दूसरा ना हो यानी कि जिसका कोई दूसरा पालन पोषण करने वाला ना हो उसे हम कहेंगे अनाथ, अनाथ, ठीक है, समझ में आया, जिसका कोई दूसरा ना हो उसे हम कहेंगे अनाथ। उसके बाद में हमारा सत्रहवां इंपॉर्टेंट है कि जिसकी उपमा ना दी जा सके, तो जिसकी उपमा नहीं दी जा सकी सकती है उसे हम कहेंगे अनुपम, ठीक है, अनुपम। इसके बाद में हमारा अठारहवां इंपॉर्टेंट है कि सौ वर्ष की आयु पूरा करने वाला, तो जो सौ वर्ष की आयु पूरा करता है उसे हम कहेंगे शतायु, ठीक है, सौ वर्ष की आयु पूरा करने वाला शतायु। इसके बाद में हमारा उन्नीसवां है कि चित्र बनाने वाला व्यक्ति, तो जो चित्र बनाने वाला व्यक्ति होता है उसे हम क्या कहते हैं? चित्रकार, ठीक है, आर्टिस्ट।
तो चित्रकार। इसके बारे में हमारा लास्ट है, क्या है जी? सेना के रहने का स्थान। तो सेना के जो रहने का स्थान होता है उसको हम लोग कहते हैं छावनी, ठीक है। इसका जो होगा Anek shabdon ke liye ek Shabd, वो एक शब्द होगा छावनी, ठीक है। तो ये थे आपके टॉप ट्वेंटी anek shabdon ke liye ek Shabd। और यहाँ पर एक क्वेश्चन मैंने और लिखा है, किस लिए, इसका आंसर आप लोग मुझे दीजिएगा किसमें, कमेंट में। तो देखते हैं कितने लोग इसका सही आंसर देते हैं। क्या है कि जिसकी कल्पना ना की जा सके, ठीक है, उसे हम क्या कहेंगे। तो I hope कि आपको ये पूरा topic अच्छे से समझ में आ चुका होगा। इसकी आप आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, इसका PDF भी download कर लीजिएगा। तो इस video में फिलहाल इतना ही, आप लोग तैयारी करते रहिए, मैं लगातार आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियोज़ लाता रहूँगा।